2009 से उठे Love jehad का बवाल एक ऐसा जटिल विषय है जिसे राजनैतिक और वैचारिक गलियारे में खूब बहसा गया है। Liberals इसे हिंदू नेशनलिस्ट एजेंडा बताते हैं तो Rightists इसे Liberals का नेगेशनिज्म, अपीजमेंट और उनके एंटी हिंदू स्यूडो सेकुलर होने का एक और उदाहरण। बल्लभगढ़ के निकिता हत्याकांड और सितंबर 2020 में आए इलाहाबाद हाई कोर्ट के जजमेंट के बाद कुछ राज्य सरकारों ने Love jehad के खिलाफ कानून बनाने की बात कर दी और बस बवाल शुरू हुआ। न्यूज़ रूम, अखबार, सोशल मीडिया और आम बातचीत में इसने खास जगह ले ली। एक से बढ़कर एक लॉजिक और तर्क दोनों तरफ से दिए जाने लगे, जिन्हें पढ़कर शायद हम सत्य के करीब कभी पहुंच भी न सकें। इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि क्या है Love jehad, क्या है इसकी कानूनी वैधता, क्या सचमुच ये इस्लामोफोबिक कॉन्स्पिरेसी थियरी है या इसका बचाव करने वाले लिबरल लॉजिक और तर्क भी उतने ही भ्रामक और गुमराह करने वाले हैं जिसमें विचार की प्रमुखता तो है पर तथ्यों के साथ छेड़छाड़। क्वांटम मैकेनिक्स के डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट ने इतना तो बता ही दिया है कि सत्य यानी पार्टिकल प्रोबेबिलिटी वेव में किसी निश्चित स्थान पर एग्जिस्ट नहीं करता, वो कहीं भी हो सकता है। तो चलिए हम भी उस प्रोबेबल लोकेशन की खोज में किसी खेमे में न बटकर इस बात पर गौर करते हैं कि क्या है Love jehad. Love jehad एक थियरी है कि मुस्लिम लड़के गैर मुस्लिम लड़कियों को बहला फुसलाकर इसलिए शादी करते हैं ताकि उन्हें इस्लाम में कन्वर्ट किया जा सके। आरोप यह भी लगाया जाता है कि यह एक संगठित सोच का नतीजा है जिसके लिए कई देशी विदेशी ऑर्गेनाइजेशंस फंडिंग भी करते हैं। ध्यान रहे, इन आरोपों की शुरुआत हिंदुवादी संगठनों ने नहीं बल्कि केरला कैथोलिक्स बिशप काउंसिल ने साल 2009 में की, जब काउंसिल ने यह कहा कि अब तक टारगेटेड तरीके से साढ़े चार हजार क्रिश्चियन लड़कियों को शादी के माध्यम से कन्वर्ट किया गया है। केरला के एसएनडीपी संस्था ने भी इसी तरह के आरोप लगाए और फिर बाद में हिंदू जनजागृति समिति ने कर्नाटका के हवाले से बताया कि अब तक तीस हजार लड़कियों को इस तरह से टारगेट किया गया है। हालांकि इन डेटाज की पुष्टि नहीं की जा सकती। यह विषय भारत में तो चर्चा में आया ही, साथ में पाकिस्तान, म्यांमार और यूके से भी ऐसे ही आरोपों की खबर आने लगी। म्यांमार में जहां बौद्धों ने कहा कि Love jehad का मोडस ऑपरेंडी झूठ बोलकर शादी और फिर conversion है, तो यूके के क्रिश्चियन और सिख समाज से यह कंसर्न दिखा कि वल्नरेबल वाइट गर्ल्स और सिख लड़कियों को अग्रेसिव कैंपस टारगेटिंग के जरिए फंसाया जा रहा है और फिर कन्वर्ट किया जा रहा है, और इसमें कई पाकिस्तानी मुस्लिम लड़के शामिल हैं। 2009 के बाद लगभग हर साल ये मुद्दा देश के किसी न किसी कोने में प्रमुखता से उठता रहा है।
2010 में केरला के सीएम वीएस अच्युतानंदन ने यह आरोप लगाया कि Muslim organisation PFI, Popular Front of India, Kerala में मनी और मैरिज के जरिए केरला की डेमोग्राफी चेंज करना चाहता है। पीएफआई ने इन आरोपों को खारिज तो किया, पर इसने love jehad के मुद्दे को इग्नाइट कर दिया। 2014 में केरला में ही ओमन चंडी सरकार ने विधानसभा में यह बताया कि 2006 से अब तक दो हज़ार नौ सौ संतानवे लड़कियों को कन्वर्ट किया गया है। हालांकि उन्होंने यह भी कहा कि इसमें कोई love jehad का एंगल नहीं है। National shooting champion tara Shahdeo ने जब 2014 में इस बात का खुलासा किया कि उनके पति ने अपने आप को हिंदू बताकर शादी की और फिर कन्वर्ट करने के लिए प्रताड़ित करते रहे, इस बहस को एक जोरदार हवा मिली। ये कहा जा सकता है कि साल 2014 से ये मुद्दा नेशनल कॉन्शियसनेस में आ गया। 2017 में केरला का एक इंपॉर्टेंट केस है जिसमें एक हिंदू लड़की अखिला उर्फ हादिया के conversion और मैरिज के मुद्दे ने love jehad विषय को एक आम आदमी की जबान पर लाकर रख दिया। अखिला के पिता ने हाई कोर्ट में अपील की और अपनी बेटी की कस्टडी ले ली। हालांकि बाद में सुप्रीम कोर्ट ने अखिला के पति की स्पेशल लीव पिटिशन के जरिए हाई कोर्ट के जजमेंट को ओवरटर्न किया और अखिला को उसके पति के पास जाने की इजाजत दे दी। ऐसे कई केसेस मीडिया में आते रहे हैं जिनका जिक्र संभवतः इस छोटे से वीडियो में कर पाना मेरे लिए काफी मुश्किल होगा, पर ज्ञात हो कि ये ट्रेंड साल 2000 के बाद काफी बढ़ा है और इसे प्रमुखता के साथ मीडिया कवरेज मिलता रहा है। हाल ही में बल्लभगढ़ में निकिता तोमर के एक मुस्लिम युवक द्वारा शादी न करने के कारण गोली मारकर हत्या करने की खबर के बाद love jehad फिर से सुर्खियों में है। कई राज्य सरकारों जैसे यूपी, एमपी, हरियाणा ने love jehad और conversion के खिलाफ कठोर कानून बनाने की बात की है। एमपी के ड्राफ्ट फ्रीडम ऑफ रिलीजन में इसके लिए 5 साल की सजा का प्रावधान भी रखा गया है। उत्तराखंड और हिमाचल में पहले से ही anti conversion लॉज लागू हैं। तो क्या लीगल स्टैंडिंग है इस शब्द love jehad की? Love jehad शब्द का कोई लीगल स्टैंडिंग भारतीय कानून में अब तक नहीं है। कुछ राज्य सरकारों की जांच और 2017 के hadiya case में निया की जांच में भी अब तक कोई ऑर्गेनाइज्ड कॉन्स्पिरेसी के सबूत नहीं मिले हैं। हालांकि लार्ज स्केल पर हो रहे इंटरफेथ मैरिजेस और हर केस में रिलीजियस conversion के मद्देनजर ये मुद्दा ऑर्गेनाइज्ड कॉन्स्पिरेसी के रडार में आता रहता है। निकिता केस में भी इस एंगल को जांचा जा रहा है। देश में उन्नीस सौ चौवन में बने special marriage act, जो इंटरफेथ मैरिज को लीगल स्टैंडिंग देता है, इसलिए बनाया गया था ताकि दोनों पक्ष अपनी धार्मिक मान्यताओं और अपनी रिलीजियस आइडेंटिटी को छोड़े बगैर शादी कर सकें।
पर मैक्सिमम इंटरफेथ शादियों ने muslim personal law रूट को अपनाया, जिसमें दूसरे पक्ष को कन्वर्ट करना ही पड़ता है और यहीं से सारी समस्या उपजती है। कई Liberals और मॉडरेट्स ये तर्क देते हैं कि special marriage act के प्रावधान, जिसमें रजिस्ट्रार ऑफिस दोनों पार्टीज के नाम और एड्रेस को पब्लिकली नोटिफाई करता है, एक तरह का डिसइंसेंटिव है, एक सिक्योरिटी कंसर्न है, जिसके कारण प्रोस्पेक्टिव कपल्स इस रूट को नहीं अपनाते। वो और भी कई तर्क इस कानून की जटिल प्रक्रियाओं के हवाले से देते हैं। तो क्या स्टैंड है Liberals और उदारवादियों का Love jehad के प्रति? Liberals, मॉडरेट्स, लेफ्ट अपने प्लेन वनीला इंटरप्रिटेशन के साथ इस पूरे मुद्दे को हिंदू नेशनलिस्ट प्रोपेगेंडा करार देते हैं और उनका यह मानना है कि यह समाज को कम्युनल लाइंस पर बांटकर वोट की राजनीति है और कुछ नहीं। वो इस राजनीति की शुरुआत 1920 के दशक में शुरू हुए आर्य समाज के शुद्धि और संगठन मूवमेंट से जोड़कर देखते हैं और इसके राजनीतिक पक्ष पर काफी जोर देते हैं। हालांकि उसी दौर में शुरू हुए रिवाइवलिस्ट मूवमेंट तंजीम और तबलीग पर ये ज्यादा कुछ नहीं कहते। Liberals अपने चिर परिचित अंदाज में इस शब्द को औरतों के लिए डेरोगेटरी बताते हैं और उनका मानना है कि इस तरह की बहस विमेन राइट्स मूवमेंट के लिए सही नहीं है। समस्या को डायरेक्टली कन्फ्रंट न करने के अपने स्टाइल को प्रोजेक्ट करते हुए वो हिंदू सोसाइटी की पैट्रियार्की, उसके कास्ट सिस्टम, दहेज प्रथा और कई तरह की समस्याओं के हवाले से इस मुद्दे को एक अलग किस्म का प्रोग्रेसिव आयाम देने की कोशिश करते हैं। ये ग्रुप विमेन की इंडिविजुअलिटी, उनके राइट टू चॉइस को प्रमुखता के साथ रखता है। उनका यह मानना है कि देश में संगठित तरीके से मुस्लिम्स को सोशल इकोसिस्टम में मार्जिनलाइज किया जा रहा है और ये पूरी बहस एक जोरदार मिस इंफॉर्मेशन कैंपेन है। तो क्या सोचता है दक्षिणपंथी धड़ा यानी राइटिस्ट? राइटिस्ट इसे एक बड़े कॉन्स्पिरेसी की तरह देखते हैं जिसके केंद्र में demographic change की चिंताएं सबसे प्रबल हैं। इनका मानना है कि देश भर में हो रहे इंटरफेथ मैरिजेस में ज्यादातर नॉन मुस्लिम लड़कियां ही क्यों हैं और हर शादी में नॉन मुस्लिम ही क्यों कन्वर्ट किए जा रहे हैं। हालांकि ऐसे भी कई केसेस हैं जहां मुस्लिम लड़के या लड़की ने हिंदुइज्म अपनाया हो, लेकिन हिंदुइज्म में कन्वर्ट करने के लिए अब तक कोई एसओपी, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर नहीं है। नतीजतन इस तरह के conversion भ्रामक हैं जो सिर्फ शादी के लिए किए जाते हैं। दक्षिणपंथी धड़ा इस्लाम के विस्तारवादी स्वरूप का हवाला देता है और ये मानता है कि conversion और एक्सपेंशन से जुड़ी धार्मिक लेजिटिमेसी कहीं ना कहीं Love jehad को जन्म देती है। वो इसे एक इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी की तरह देखता है। राइटिस्ट का यह भी मानना है कि लिबरल लेफ्ट अपनी बौद्धिक अय्याशियों के मद्देनजर जमीन पर हो रही घटनाओं से मुंह फेरे हुए है और इसे कोई और रंग देना चाहता है। सालों के लिबरल कंडीशनिंग की बदौलत दक्षिणपंथी राइटिस्ट सोच को इस देश में काफी कंजर्वेटिव नजरिए से देखा जाता रहा है, पर बीते कुछ सालों में राजनीतिक शक्ति के कारण और सालों के बेतरतीब माइनॉरिटी अपीजमेंट की वजह से एक बड़े पैमाने पर इस सोच की एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ी है। तो लाजमी है कि एक बहुत बड़े मेजॉरिटी सेक्शन के कंसर्न को एड्रेस करना बहुत जरूरी है। Liberals भले ही डेमोग्राफिक कंसर्न को कंजर्वेटिज्म का नाम देकर राइट ऑफ कर देते हों, पर यही बुद्धिजीवी कश्मीर में नए लैंड लॉज को इस तर्क पर विरोध करते हैं कि यह कश्मीरी मुस्लिम मेजॉरिटी के बीच demographic change के डर को पैदा करेगा। कितना विरोधाभास है। Irony of left is that they should have left but they are still here. तो असल में प्रॉब्लम कहां है? अगर हम समस्या को गंभीरता से देखें और खेमे में बट कर ना देखें तो हम ये पाते हैं कि एक समाज 1820 के दशक से अपने आप को रिफॉर्म और मॉडर्नाइज करता आ रहा है। कई समाज सुधारकों, मध्यम वर्ग के कई उदारवादी लोगों और कई कानूनों के जरिए मेजॉरिटी कम्युनिटी ने मॉडर्निज्म को समाज में जगह दी। रिलीजन को पीछे छोड़ा गया और समाज और परिवार के हर यूनिट को इंडिपेंडेंट सोच के लिए बढ़ावा दिया गया। औरतों के मामले में धीमे ही सही पर काफी रिफॉर्म्स हुए और अब उनके एजुकेशन, नौकरी और इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल स्टेटस को काफी वरीयता दी जा रही है। ये नए समाज की नई लड़कियां अब खुलकर इकोनॉमी में पार्टिसिपेट कर रही हैं और उनके सोशल इंटरैक्शन का दायरा बहुत बढ़ता जा रहा है। ये एक बहुत अच्छी बात है। पर जहां एक समाज रिफॉर्म और मॉडर्नाइज करता जा रहा है, वहीं दूसरी ओर सामाजिक रिफॉर्म की रफ्तार बहुत धीमी है। इस समाज का मध्यम वर्ग लीडरशिप रोल लेने को तैयार नहीं और भारत का लिबरल समुदाय अपनी वैचारिक प्रतिबद्धता और पॉलिटिकल बेनिफिट्स के लिए किसी भी प्रकार का एक्सटर्नल इंटरवेंशन से इस समाज को इंसुलेट करके रखा है। शाहबानो का 1986 का केस एक जीता जागता उदाहरण है कि कैसे भारत की लिबरल कम्युनिटी और पॉलिटिकल क्लास वोट बैंक की खातिर मुस्लिम रिफॉर्म विरोधी रही है। उस समय के कैबिनेट में रहे मुस्लिम रिफॉर्मिस्ट आरिफ मोहम्मद खान ने muslim personal law बिल के खिलाफ इस्तीफा तक दे दिया, पर Liberals इस बात का जिक्र तक नहीं करते। नारीवाद पर कसीदे पढ़ने वाले ये लिबरल कम्युनिटी एक बार भी नहीं सोचते कि औरतें हर समाज में होती हैं और उन सब का उत्थान जरूरी है। नतीजतन मुस्लिम विमेन राइट्स कहीं पीछे छूट गए, उनका इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन और सोशल इंटरैक्शन का दायरा काफी छोटा रह गया। इस तरह के सोशल सेटअप में यह लाजमी है कि interfaith marriages one way traffic की तरह वर्क करेंगे और गाहे बगाहे इस देश में Love jehad की राजनीति होती रहेगी। दूसरी समस्या हिंदुइज्म से कुछ जुड़ी हुई है, जो अब्राहमिक रिलीजन जैसे इस्लाम और क्रिश्चियनिटी से बिल्कुल अलग है। जहां इस्लाम और क्रिश्चियनिटी में अंदर आना तो आसान है पर बाहर जाना मुश्किल।
वहीं हिंदुइज्म में इसके उलट बाहर जाना आसान है और अंदर आना बहुत मुश्किल। ऐसे में गैर हिंदू समाज से आई हुई लड़कियों की एक्सेप्टेबिलिटी खत्म हो जाती है, जो एक कारण है दूसरे धर्मों में conversion के लिए। Love jehad या एंटी conversion कानून बना लेने से अगर इस समस्या का समाधान होता हो तो अच्छी बात है, पर शायद यह सिर्फ मेजॉरिटी कम्युनिटी को साइकोलॉजिकल कंफर्ट ही देगा और कुछ नहीं। समस्या का हल हर कम्युनिटी को प्रोग्रेसिव बनाने में है, हर कम्युनिटी की लड़कियों के सोशल इंटरैक्शन के दायरे को बढ़ाने में है, उन्हें आजाद ख्यालों वाला बनाने और आजाद करने में है। लिबरल लीडरशिप के एक आंख से किए गए रिफॉर्म का ही नतीजा है कि एक बड़ी खाई दोनों कम्युनिटीज के बीच में आ गई है और भारत की एक कम्युनिटी रिफॉर्म्स के मामले में काफी पीछे रह गई। इस विरोधाभास से love jehad ही नहीं, कई और भस्मासुर पैदा होंगे और भारतीय समाज को राजनीति का और भी विभत्स रूप देखना पड़ेगा। दोस्तों, कैसा लगा मेरा ये वीडियो? मैंने पूरी कोशिश की है कि किसी खेमे में न बटकर इसका एक ऑब्जेक्टिव एनालिसिस किया जाए। मैं हमेशा इसी तरह के वीडियोस बनाता रहूंगा, इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूंगा, आप तक पहुंचाता रहूंगा। मेरे चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आप मुझे एनकरेज करें ताकि मैं बेहतर कंटेंट आप तक ले आऊं। Thank you, thank you for watching this video.